पिछले सब्ताब आपने क्या सीखा था वचन में से? परमेश्वर दीन और गरीब लोगों के लिए आया इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि धनियों में से कोई भी स्वरगवे के राजे में नहीं जाने पाएगा मैं क्लियर करना चाहता हूँ ये बाते क्योंकि इंटरनेट पर कुछ लोग सवाल पूछ रहे थे कि क्या सिरफ गरीब लोगों के लिए ही आया प्रभू सब के लिए आया है धनी का प्रवेश करना कठिन बताया गया है ऐसा नहीं कि जायेगा नहीं धनी भी परमेश्यों के राजे में जाएंगे जिनका मन अपने धन संपती पर नहीं है ऐसे लोग प्रमेश्यों के राजे में जाएंगे चाहे वो धनी भी क्यों ना हो वहाँ पर हम पढ़ते हैं नौजवान एक आता है और प्रभू से कहता है कि मैं अनंत जीवन पाने के लिए क्या करूं प्रभू कहता है कि यही के आग्याएं मानेंगे तो अनंत जीवन मिलेगा आग्याएं नहीं मानेंगे तो अनंत जीवन हमें नहीं मिलेगा समझा रहा है फिर वो कहता है यह तो मैं लड़कपन से मानता है हूं रचपन से मानता आया हूं फिर किस बात की घटी है येश्यमसी कहते एक बात की कमी है यदि तू सिद्ध होना चाहता है अगर आप सौ प्रतिश्यत बाइयबल में तीन केटेगरी हैं तीस गुनाफल लाने वाले साथ गुनाफल लाने वाले और सौ गुनाफल लेने लाने वाले अगर आप सिद्ध होना चाहते हैं परफेक्ट होना चाहते हैं कुदावन का कलाम कहता है सिद्ध बनो क्योंकि तुमारा परमेश्वर जो बुलाने वाला है वे सिद्ध है हमारी बुलाहट जो है वो सिद्ध होने के लिए है बाइबल बताती है संपून पवितर शाष्टर परमेश्व के आत्मा की प्रेरना से दिया गया है अगला वचन क्लिका है सुधार के लिए लाबदाएक है ताड़ना के लिए लाबदाएक है समझाने के लिए लाबदाएक फिर अगला वचन कहता है जिससे पवितर जन क्या हो जाए सिद्ध हो जाए पॉल उस कहता है कुलेशियां एक अठाई में के जिसका प्रचार हम करते हैं कि सारी घंबीरता के साथ या सारे उपदेश के साथ शिक्षा के साथ सिखाएं और एक व्यक्ति को सिद्ध बना कर उपस्थित करें सेवक हमें दिया गया है सिद्ध बनाने के लिए वचन हमें दिया गया है सिद्ध बनाने के लिए तो उदेश्य क्या है हमने परमेश्वर के जैसे सिद्ध बनना है चलते चलते बनेंगे एक दिन में नहीं बन सकते है तो येश्व मसीस नौजवान को कहते हैं यदि तो सिद्ध होना चाता है तो जा अपना माल बेचकर कंगालों में बाट दे वचन कहता है बड़ा उदास हो गया क्योंकि उसके पास बहुत संपती थी और उस संपती से उसको प्रेम था इसलिए ये आग्या बहुत बड़ी लग रही थी जो संपती से प्रेम करता है धन दौलत से प्रेम करता है ऐसों का जाना मुश्किल है इसका मतलब ये बिलकुल नहीं है कि धनी लोग परमेशों के राजे में नहीं जाएंगे धनी भी जाएंगे वो धनी जिनका मन अपने धन पर नहीं बहुत सारे वचन हम देखते हैं याकूब दो का पाँच कहता है कि परमेशों ने इस जगत के कंगालों को चुन लिया कि उन्हें विश्वाश में धनी करे हम आखरी साथवी कलीसिया जो देखते हैं परकाशित वाके तीन अध्याए पंद्रा से कहता तुम गुनगुने हो ना तो गरम हो ना तो ठंडे हो कहता तुम कहते हो मैं धनी हो गया हूँ मैंने धन प्राप्त कर लिया है कहता पर यह नी जानते तुम कंगाल और भागा कौन जिसने अपने प्राण की हानी उठाई और सारे जगत को प्राप्त कर लिया ऐसों के विशे में प्रभू बोलता है कि कठेन है उनका प्रभू के राज्य में जाने के लिए तो इसको मिसंडरस्टूट मत कीजिएगा के धनी होना गलत है धनी होना कोई गलत नहीं है बट उस धन पर मन लगाना गलत है ठीक है जी धनी होना पाप नहीं है प्रभू ने अबरहाम को बहुत धनी बनाया लोग बोलते कि क्या मतलब इसका उसका इस धन पर मन नहीं था तंबों में रहता था और कहता है उत्तम देश की बाट जोता था उसको कनान देश नहीं चाहिए था उसको जब पता चला कि परमेश्वर ने कनान देश से भी एक उत्तम देश बनाया है, नया यरुशलम, स्वर्गे देश, सियोन देश, स्वर्गे देश, तो उसका जो मन था, उत्तम देश, कहता कि हमें कनान देखे, परमेश्वर कलीसिया को क्या दे रहा है, कनान से भी उत्त की खोज में रहू तो ये है बाइबल का उपदेश इसका मतलब ये बिलकुल नहीं है कि धनी बस कांटा लग गया है क्रॉस लग गया हो नहीं जापाएं ऐसा बिल्कुल नहीं है हाललुई धनी होना कोई गलत नहीं है धन पर मन लगाना गलत ये श्वरमसी कहते हैं इस्पृत श्छन नहीं बना देते हैं अगला वजन कहते हैं प्रेफी परमेश्वर के जन तो इन बातों से भागा रोज की रोटी के लिए को चाहे तो अमें धनी बना भी सकता सलमाण में यहावा pendant से मांगे हैं कि ना तो मुझे धनी बना और कि मैं पेट भर के मैं कहूं कि यहौँआ कौन है और कहता है ना तो मुझे गरीब कर कि मैं ऐसे बांगू लोगों से उना होनी है कि प्रभु मारी रोज की रोटी आज़ा में दी ये श्यमसी ने भी प्रात्ना में यही सिखाया है अलेलुई है फिर वे कहता है कि संसारिक लोग यह बाते मांगते हैं अन्य जाती लोग इन चीजों के पीछे भागते हैं हमारा हमारा कॉल जो है मारा बुलाहट थोड़ा अल